पाई पाई को महताज हुए इमरान खान बिग गया बंगला और लगजरी गाड़िया दस साल पुराने कपड़े पहनने को हैं मजबूर घर में बची तीन प्लेड, दो मग और एक फ्राई पैन बॉलिबुड एक्टर इमरान खान की हालत देखकर शायद किसी को अपनी आखो पर भरोसा नहीं होगा आमिर खान के भाँजे इमरान इन दुनों बुरे हालात उसे गुजर रहे हैं कभी अरबो रोपय के बंगले में रहने वाले इमरान आज एक अपार्टमेंट में रह रहे हैं उन्होंने अपनी कारें भी बेज़ दी हैं उनके पास सिर्फ प्लेट, मग और फ्राइंग पैन ही बचा है ये खुलासा खुद इमरान ने एक इंटर्व्यू में किया है अपनी पहली ही फिल्म जाने तू या जाने ना से ही इमरान स्टार बन गये थे हर लड़की उन्हें अपना दिल दे बैठी थी लेकिन इमरान ने बताया कि काम ना होनी की वज़़े से उन्हें अपना बंगला छोड़ना पड़ा और गाड़ियां भी बेचनी पड़ गई वो गणिया से बात करते हुए इमरान ने कहा साल 2016 से मैंने लाइफ में लो फेज देखना शुरू किया मैं अंदर से तूट गया था अच्छी बात ये है कि मैं इंडरस्ट्री में काम कर रहा था और उसके लिए मुझे पैसे मिल रहे थे तो 30 साल का जब तक मैं हुआ तब तक मुझे पैसो की चिंता नहीं थी उसकी वज़ा से मेरा करियर नहीं था क्योंकि मैं उसको लेकर कभी एकसाइटेड नहीं था कि मैं मेहनत करूँ मैं पिता बन गया था और मुझे लगा कि बस यही मेरे लिए बहुत है इसे ही मुझे सीरियसली लेना चाहिए मैं बेटी के लिए अपना बेस्ट वर्जन बनना चाहता था इमरान ने आगे बताया कि अब उनकी लाइफ बिल्कुल बदल गई है पहले जहां वो पाली हिल के बड़े बंगले में रहते थे अब वो बांदरा के एक अपार्टमेंट में रहने लगे है उनके पास किचिन के सामान के तौर पर तीन प्लेट, दो कॉफी मग और एक फ्राइंग पैन है इमरान को अपनी फरारी गाड़ी भी बेचनी पड़ी इमरान ने बताया कि अब वो इतनी सिंपल लाइब जी रहे हैं कि आमिर खान की बेटी आईरा की शादी में वो अपना दस साल पुराना सूट पहन कर गए थे इमरान ने अवंतिका मलक से शादी रचाई थी हालाकि पिछले साल ही दोनों ने तलाग ले लिया इमरान इन दिनों लेखा वाशिंग्टन को डेट कर रहे है हाल ही में इमरान ने सोशल मीडिया पर फैंस की डिमांड के बाद एनाउंस किया कि वो कमबैक कर रहे है इसके लिए इमरान पूरी मेहनत कर रहे है वो फिटनेस और बाकी ट्रेनिंग भी ले रहे है इमरान आकरी बार फिल्म कटी बटी में निज़राय थे जो साल 2015 में रिलीस हुई थी इमरान ये हाला देखकर उनके फैंस को बहुत तरह सा रहा है बीरो रिपोर्ट बॉलीबुट पे चर्चा